अगर सूरज ना होता तो सायद आज प्रिथवी भी प्रकास मान न होती लेकिन उतना ही डल लगता है जब कोई आने वाली भविस की घटनाओं के बारे में बताता है तो आज की सी वीडियो में धर्ती को प्रकास करने वाले सूर के बारे में कुछ अंसुनी बाते बताएंगे जो सायद आपको नहीं पता होगा नमबर वन सूर का अकार इतना बड़ा है कि इसके अंदर 13 लाक धर्ती समा सकती है नमबर टू सूरज धर्ती से करिब 150 लाक किलो मीटर दूर है लेकिन फिर भी प्रकास की चाल इतनी तेज है कि सूर से प्रकास को धर्ती तक आने में केवल आठ मिनट भी सिकेंड लगते हैं नमबर थ्री जहां एक और 45 डिगरी तापमान पर हम लोग गर्मी से बेहाल हो जाते हैं वहीं सूर के अंदर का तापमान करिब एक करोण 50 लाक डिगरी सेलसियस है नमबर फोर अगर सूर का अकार एक फुटबाल जितना माने और व्रिश्पती का अकार गोल्फ बाल जितना मान लिया जाय तो धर्ती का अकार एक मतर से भी कम होगा नमबर फाईब शूर का असली रंग सफेद है धर्ती के वातावरण के कारण हमें यह पीला दिखाई देता है नमबर शेक्स अगर मान लेकी हम सूर की सतह पर रहते हैं तो आपको धर्ती पर आने के लिए जो राकेट तयार करना होगा उसकी सुरुवाती गती 618 किलोमीटर प्रति सिकेंड होनी चाहिए तभी आप सूर से बाहर निकल सकते हैं नमबर शेवन सूर का गृत्वा करशन धर्ती से 28 गुना जादा है मतलब कि अगर धर्ती पर आपका वजन 60 किलो है तो सूर पर यह 1618 किलो होगा नमबर एट अगर मान लेकि सूर की चमक एक दिन धर्ती पन न पहुँचे तो धर्ती कुछ ही घंटों में बर्प की तरह पूरी तरह से जम जाएगी नमबर नाइन सूर एक सिकेंड में जितनी उर्जा मुक्त करता है हम उसको धर्ती परिष्टोर नहीं कर सकते हैं हमारा तारा सूर एक सिकेंड में 42 लाख टन उर्जा मुक्त करता है